हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे। अब हम पढ़ेंगे आज फिर से हिंदी के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। जैसे कि हमें क्या है, संज्ञा टॉपिक हम पढ़ रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ों से भाववाचक संज्ञा हमारे पेपर में पूछा जाता है हमसे, तो किस तरीके से इन सब क्वेश्चंस को करेंगे। तो पहला हमने पढ़ लिया है जातिवाचक संज्ञा से चेंज करना किसमें, भाववाचक संज्ञा में, ठीक है। तो हमने पढ़ लिया है क्या, भाववाचक संज्ञा में चेंज करना। आज का दूसरा टॉपिक था, उसी का अगला टॉपिक सर्वनाम से भाववाचक संज्ञा में कैसे चेंज करें। तो देखिए सर्वनाम है, सर्वनाम से हमें भाववाचक संज्ञा में जाना है। तो सर्वनाम कौन-कौन से शब्द होते हैं, जैसे कि संज्ञा के स्थान पर जो भी शब्द प्रयोग किए जाते हैं उन्हें हम सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि कुछ निज मतलब अपने निजी के लिए यूज़ करना क्या है, निज शब्द होता है, ये एक प्रकार का सर्वनाम है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि निज का जो भाववाचक संज्ञा है वो क्या बनेगा। तो निज का जो भाववाचक संज्ञा है उसे हम कहते हैं निजत्व। क्या कहते हैं, निजत्व। फिर आता है आप, तो आप भी आपको पता है सर्वनाम है, ठीक है, ये सेकंड पर्सन में आता है। तो आपका जो भाववाचक संज्ञा होगा ये होगा आपा। क्या होगा, आपा। फिर आता है अपना, तो अपना का जो भाववाचक संज्ञा क्या होगा, अपनापन। फिर आता है पराया, पराया का जो भाववाचक संज्ञा होगा उसे क्या कहेंगे, परायापन। फिर हमारे पास चार और हैं, आइए देख लेते हैं कि क्या है। सर्वनाम है अहम, तो अहम का जो भाववाचक संज्ञा है वो क्या है, अहंकार। क्या है, अहंकार। उसके बाद आता है मम, मम का जो भाववाचक संज्ञा होता है ये क्या होता है, ममत्व। देखिए एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, यहाँ से जैसे ये चार पॉइंट है, अगर आपके पेपर में कभी-कभी ये भी पूछ लेगा कि स्व शब्द क्या है, सर्वनाम है, संज्ञा है, विशेषण क्या है, सर्व मतलब क्या है, सर्वनाम है, विशेषण, तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान से देखिए कि कौन-कौन सी चीज़ें किस कैटेगरी में आ रही हैं, क्योंकि क्वेश्चन किसी भी तरीके से बन सकता है। और जो भी आपको यूट्यूब पे ये बताता है ना कि जो मैं पढ़ाता हूँ वो आता है, तो वो आप जान लीजिए कि वो बेवकूफ़ बना रहा है आपको, ठीक है, एकदम बेवकूफ़ बना रहा है और आप बेवकूफ़ बन रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान से पढ़िए, पेपर के क्वेश्चन देखिए किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, उस तरीके से आप पढ़िए। चलिए हम लोग थे मम पे, तो मम का जो भाववाचक संज्ञा होता है वो क्या होता है, ममत्व। क्या होता है, ममत्व, ठीक है। फिर आता है स्व, स्व सर्वनाम है, सर्वनाम शब्द है, इसका भाववाचक संज्ञा क्या होगा, सवत्व। क्या होगा, स्वत्व। अब आता है सर्व, तो सर्व का भाववाचक संज्ञा क्या होगा, सर्वस्व। क्या होगा, सर्वस्व। तो दोस्त देखिए इतनी सारी चीज़ें हो गई हैं, आप ध्यान से पढ़िए, अपने सुपर टेट की तैयारी जैसे भी कर रहे हैं बहुत अच्छे तरीके से करिए।
और नई चीज़ें पढ़िए। पुरानी चीज़ों को जो आपने पढ़ लिया उसको रिवाइज़ करिए, बार बार उसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। और आपको मैं एक भी बता दूं कि आप बार बार पढ़ते रहते हैं कि मैक्सिमम वीडियोस आते रहते हैं चंद्र ग्रहण चंद्र ग्रहण। भाई चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण से अब क्वेश्चन नहीं आता है, ठीक है, नहीं आता है तो मत पढ़िए उसको, एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़िए, पेपर का पैटर्न देखिए किस तरीके से आ रहा है, उस तरीके से आप अपनी तैयारी करिए। तो चलिए यहीं पे वीडियो को ख़त्म करते हैं और फिर मिलते हैं अपने अगले अगले वीडियो में। एंड फाइनली वीडियो देंगे। Thanks for watching Sudhir tutorial.